अनुपात और समानुपात का टाइप सिक्स रहेगा, जिसमें हम आज सिक्के से संबंधित क्वेश्चन करेंगे। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर एक दे रखा है, एक थैले में पचास पैसे, एक रुपये व पच्चीस पैसे के सिक्के दो, तीन और आठ के अनुपात में हैं और इन सिक्कों से बनने वाली कुल राशि चौबीस रुपये हैं, तो पचास पैसे के सिक्कों की संख्या ज्ञात करो। हमारे पास में पचास पैसे, एक रुपये व पच्चीस पैसे के सिक्के दे रखे हैं, अनुपात में दे रखे हैं दो अनुपात तीन अनुपात आठ में दे रखे हैं और ये धन जो कुल धन है वो कितना दे रखा है, चौबीस रुपये दे रखा है और हमें पूछा है कि पचास पैसे के कितने सिक्के हैं ये बतानी है। तो सबसे पहले लिखने का तरीका देखो, पचास पैसे, एक रुपये और पच्चीस पैसे, तीनों को लिख लिया। अब इनके सिक्कों का अनुपात देखो, देखो मैंने यहाँ लिखा है सिक्का, तो इनका अनुपात दे रखा है दो अनुपात तीन और अनुपात आठ। अब हमें काउंटिंग करनी है, धन बनाना है, क्योंकि धन क्यों बनाना है, क्योंकि कुल रुपए दे रखे हैं और हमें इनको रुपए में बदलना है। अगर हमारे पास में पचास पचास के दो सिक्के हैं, पचास पचास के दो सिक्के हैं तो कितने रुपए हो जाएंगे? पचास पैसे के दो सिक्के हैं तो कितने रुपए? एक रुपये। जब दो पचास पैसों को जोड़ता है तो एक रुपये बनता है। इसी प्रकार मैं आपको बोलूं कि एक एक रुपये के तीन सिक्के हैं तो कितने रुपए होंगे, तो आप कहोगे कि सर तीन रुपये हैं। इसी प्रकार मैं बोलूं कि पच्चीस पैसे के कितने सिक्के हैं, आठ हैं। भाई पच्चीस पैसे के सिक्के कितने हैं, आठ सिक्के हैं पच्चीस पैसे के। जैसे मैं लिख देता हूँ पच्चीस पैसा एक, दो, तीन, चार। इसी प्रकार एक, दो, तीन, चार, ये हो गया ना आठ। अगर हम चार पच्चीस पैसे को काउंट करते हैं तो एक रुपये बनता है। फिर इन चार पच्चीस पैसों को जोड़ेंगे ना तो कितने रुपए बनता है, एक रुपये, क्योंकि चारों को जोड़ेंगे तो कितने पैसे बन गए, सौ पैसे, और सौ पैसे में कितने रुपए, एक रुपये। ठीक है, तो ये एक रुपये। इसी प्रकार इन चारों को जोड़ेंगे तो कितने पैसे बनेंगे, पैसे तो बनेंगे हमारे सौ, और सौ पैसे में कितने रुपए होता है, तो एक रुपये होता है। ठीक है, इस प्रकार आठ है तो आठ है तो कितने रुपए बन जाएंगे, दो रुपये। अब हमारे पास में कुल रुपए दे रखे हैं चौबीस, तो हमने कुल रुपए चौबीस और धन का अनुपात कितना दे रखा है, एक, तीन और दो। इनको काउंट करेंगे तो चार, चार और दो छः, छः तो नीचे आ गया छः इंटू क्या पूछा है, पचास पैसे, और पचास पैसे के सिक्कों का अनुपात कितना है, दो है। ठीक है, तो गुणा में दो, तो छः एकम छः, छः चार चौबीस, चार को दो से गुणा करने पर कितना आता है, आठ। तो पचास पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी है, पचास पैसे के सिक्के कितने हैं, आठ है। ठीक है, ये हमारा क्वेश्चन नंबर एक था। अब ध्यानपूर्वक क्वेश्चन नंबर दो को समझिए। एक बैग में बीस पैसे, दस पैसे व पचास पैसे के सिक्के दो, तीन, एक के अनुपात में हैं। कुल धन कुल धन दे रखा है, पैसे में ही दे रखा है, रुपए में नहीं दिया। अब के बार किसमें दिया है? पैसे में। कितने पैसे? छत्तीस सौ पैसे दे रखा है। तो दस पैसे के सिक्कों की संख्या ज्ञात करो। बड़ा ही आसान है। सबसे पहले हमें पैसे लिखने हैं, बीस पैसे, दस पैसे और पचास पैसे, तीनों को लिख लिया। अब इनका अनुपात क्या दे रखा है सिक्कों का? दो, तीन और एक। ये रहा दो, तीन और एक, एक के अनुपात में दे रखा है। अब गुणा करेंगे पैसे को धन बनाने के लिए। देखो दो को बीस से गुणा किया कितना है? चालीस। तो अब के बार ये चालीस क्या है? पैसे है, नहीं कि रुपए, क्योंकि रुपए में नहीं बदलना अपने को, क्योंकि यहाँ पैसे में ही दे रखा है। अगर रुपए में होता तो फिर रुपए में चेंज कर लेते हैं। ठीक है, दो को चालीस से गुणा किया चालीस पैसे। अगर इसको मैं रुपए में बदलूंगा तो भी वो पॉइंटों में चले जाएगा, जीरो पॉइंट चार जीरो पे रुपये बन जाएगा। ठीक है, इससे अच्छा इसको पैसे में ही पड़ा रहने दो। ठीक है, दस, दस को तीन से गुणा करने पर कितनी आती हैं? तीस पैसे। और पचास को एक से गुणा करेंगे तो हमारे पास में कितना आएगा? पचास पैसे आएगा। अब हमारे पास टोटल धन कितना दे रखा है? छत्तीस सौ पैसे दे रखा है। अब इनको जोड़ेंगे, चालीस और तीस सत्तर, सत्तर और पचास एक सौ बीस, तो एक सौ बीस पैसे आ गए। तो छत्तीस सौ बटा में एक सौ बीस पैसे इंटू में क्या पूछा है? दस पैसे के, के सिक्कों की संख्या, और दस पैसे के सिक्कों की संख्या हमारे पास में तीन है, तो गुणा में तीन लगा देंगे। जीरो से जीरो कैंसिल, बारह का भाग दिया, बारह तिया छत्तीस, तीस आ जाएगा, और तीस को तीन से गुणा करेंगे तो नब्बे सिक्के आ जाएंगे। तो दस पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी हो जाएगी? नब्बे हो जाएंगे। इसी प्रकार आगे वाला क्वेश्चन करते हैं। देखो क्वेश्चन मैंने शॉर्ट रूप में लिख दिया है कि एक बैग में बीस पैसे, पच्चीस पैसे और पाँच पैसे के सिक्कों का अनुपात एक अनुपात दो और छः के अनुपात में है। एक, दो और छः के अनुपात में है। यदि कुल धन, कुल धन रुपए में दे रखा है, बीस रुपये है, तो पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या ज्ञात करो। कुल धन कितने रुपए? बीस रुपये, और पूछा क्या है? पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या। ठीक है, तो सबसे पहले हमने लिखा बीस पैसे, पच्चीस पैसे और पाँच पैसे। अब इनके सिक्कों की संख्या लिखेंगे। बीस पैसे के सिक्कों की संख्या है एक, पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या है हमारे पास में दो, पाँच पैसे के सिक्कों की संख्या हमारे पास में कितनी है? छः है। अब हमें धन बताना है। ठीक है, तो देखो पैसे में है, अगर बीस को एक से गुणा किया तो बीस पैसे, अगर मैं इसको रुपए में बदलूंगा तो रुपए बन जाएगा जीरो। ठीक है, पॉइंट दो जीरो रुपये। इससे अच्छा इसको हम पैसे में ही रखें, पॉइंटों का झंझट छोड़कर सीधे पैसे में ही रखेंगे एक बार, ठीक है। तो ये जगह पैसे बीस पैसे। इसी प्रकार पच्चीस को मैं दो से गुणा करूंगा तो पच्चीस को दो से गुणा करने पर पचास आता है, तो हमारे पास में कितने पैसे आ जाएंगे, पचास पैसे आ जाएंगे। इसी प्रकार मैं पाँच को छः से गुणा करने पर कितना आता है, तीस, छः पाँच तीस, तीस पैसे। अब ये सारी संख्या हमारे पास में किस में है, पैसों में है, ठीक है। तो इसको भी हम पैसे में बदल लें तो देखो बीस रुपये, बीस रुपये को अगर मैं पैसे में बदलूँगा तो कितना हो जाएगा, बीस, ठीक है। बीस इंटू पैसे के लिए कितने, दो जीरो, क्योंकि सौ से गुणा करना पड़ता है पैसे बनाने के लिए। अपॉन में भाग में कितने आएगा, बीस, सत्तर और सत्तर और तीस सौ, तो यहाँ आ जाएगा सौ। अब दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, ठीक है। अब देखो क्या बीस एकम बीस, बीस को दो से गुणा करें तो कितना आ जाएगा, चालीस सिक्के, ठीक है। इसको दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं हम। देखो हमारे पास में यहाँ दे रखा था बीस रुपये दे रखा था, देखो यहाँ समझते हैं इसको। हमारे पास में कितने रुपए दे रखा था, बीस रुपये दे रखा था, ठीक है। और देखो बीस और तीस सत्तर, सत्तर और तीस कितने होते हैं, सौ। सौ क्या है, पैसे। अभी मैंने बताया था सौ पैसों में कितने रुपए होता है, एक रुपये। तो यहाँ भी रुपये और यहाँ भी रुपये, दोनों संख्या सेम होनी चाहिए। अगर पैसे पैसे हैं तो पैसे पैसे में, अगर रुपए रुपए हैं तो दोनों को रुपए रुपए में बदलना। ऊपर वाला बीस रुपये में था, मैंने इसको भी रुपए में बदल लिया। इंटू क्या पूछा था, पच्चीस पैसों की सिक्कों की संख्या, पच्चीस पैसे के सिक्के कितने हैं, दो है, तो गुणा में दो आ गया, ठीक है। एक में बीस का भाग दिया, बीस गुणा दो से गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा, चालीस सिक्के। वो अब आपको सोचना है कि आप इसको रुपए में बदल कर कर रहे हो या इसको पैसे में बदल कर कर रहे हो, वो आपका तरीका रहेगा। जो अच्छा तरीका लगे वो कर लेना, दोनों ही तरीके से ही रहेंगे, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन अगर आप जितने ज़्यादा करोगे उतना ही आपको अच्छा तरीका मिलेगा, ठीक है, कॉन्फिडेंस भी आएगा खुद में। अब देखो ये किस टाइप का क्वेश्चन नहीं करवाया था मैंने। चार व नौ का मध्य अनुपाती ज्ञात करो। जब भी मध्य अनुपाती ज्ञात करना है ध्यानपूर्वक समझ लेना। पहली संख्या तो सेम रहती है, ए का मान ये इस प्रकार होता है। देखो ए अनुपात बी समानुपात सी अनुपात डी, इस अनुपात में तो ए का तो मान दे रखा है और चार का मान दे रखा है नौ, मध्य अनुपात में। जो बीच वाली संख्या होती है बी और सी, उन दोनों को एक्स मान लेते हैं। कब मानेंगे, जब वो मध्य अनुपाती पूछेगा। कल मैंने चतुर्थानुपाती और तृतीय अनुपाती भी बताया था।
अगर मध्य अनुपाती दिया हो तो इन दोनों को मध्य वालों को x मानेंगे और बाहर वाली संख्या आपको दी होगी तो वही बाह्य पदों का गुणनफल चार और नौ का गुणा और मध्य पदों का गुणा x और x का गुणा एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर बराबर चार इंटू नौ, एक्स स्क्वायर बराबर कितना छत्तीस, तो x बराबर कितना आ जाएगा छः, तो मध्य अनुपाती क्या आएगा छः। एक क्वेश्चन और देखते हैं, अठारह व आठ का मध्य अनुपाती ज्ञात करो। तो अठारह का अठारह अनुपात x अनुपात x या समानुपाती का चिन्ह आएगा, समानुपात, ठीक है, अनुपात x, ठीक है। तो वही मध्य पदों का गुणनफल, मध्य पद कितने x की स्क्वायर और बाह्य पद कितने अठारह इंटू आठ, एक्स स्क्वायर बराबर अठारह इंटू आठ कितने होते हैं एक सौ चौवालीस, तो x का मान हमारे पास में कितना आ जाएगा बारह आ जाएगा। आज हमारा जो अनुपात का टॉपिक है यहाँ ख़त्म होता है, छः टाइप थे। इसके बाद में हम कोई नेक्स्ट टॉपिक करेंगे, या तो प्रतिशत करेंगे या फिर लाभ हानि करेंगे। वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अन्य बच्चों तक भी इसको शेयर करें।